Hello everyone, welcome back to this channel. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम परसेंटेज के कुछ बेसिक सवाल को सॉल्व करेंगे। आई होप आप लोग को यह वीडियो पसंद आएगी और इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ लिखा है परसेंटेज, ठीक है। परसेंटेज को हम हिंदी में बोलते हैं प्रतिशत। क्या बोलते हैं? प्रतिशत। परसेंटेज को बोलते हैं प्रतिशत। प्रतिशत दो शब्दों से मिलकर बना है। अगर प्रतिशत का आप संधि विच्छेद करेंगे तो क्या होगा? प्रति प्लस शत। प्रति का मतलब होता है प्रत्येक और शत का मतलब होता है सौ। डिफिनेशन दूँ परसेंटेज का तो सौ में एक को प्रतिशत कहते हैं। नहीं समझ में आया? दूसरे शब्दों में बताता हूँ। प्रतिशत वह भिन्न है जिसका हर सौ हो, ठीक, जिसका हर में सौ, ठीक है। और हम परसेंटेज को इस सिंबल के साथ डिनोट करते हैं, ठीक है ना। ऐसे लिखा रहे तो इसका मतलब समझ जाना कि ये परसेंटेज का सिंबल है, ठीक। तो हम परसेंटेज को इस सिंबल से डिनोट करते हैं। जैसे एग्जांपल दूं, जैसे अगर लिखा है तीन बट्टे में सौ, तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं? तीन प्रतिशत। अदर एग्जांपल दूं, अगर लिखा है पाँच बट्टे में सौ, तो हम इसे लिख सकते हैं फाइव परसेंटेज। परसेंटेज में कुछ बेसिक सा पॉइंट है, हम उन्हें बता दे रहे हैं। पहला पॉइंट है कि साधारण भिन्न को प्रतिशत में बदलना, ठीक है, change into fraction to percentage. जैसे एग्जांपल देता हूँ कि अगर एक बटे पाँच है, ठीक, ये सिंपल सा भिन्न है, हम इसे परसेंटेज में आ, कैसे बदलेंगे, ठीक है ना, प्रतिशत में कैसे बदलेंगे। तो इसका एक रूल होता है कि साधारण भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए आप उनमें सौ से गुना कर दीजिए, ठीक है। तो एक बटे पाँच है, ये सिंपल सा भिन्न है, तो हम इसे प्रतिशत में कैसे बदलेंगे, तो एक बटा पाँच में हम क्या करेंगे, सौ से गुना कर देंगे, ठीक है ना। तो यहाँ से ये कटेगा तो ये हो जाएगा बीस, यानी कि हम लिख सकते हैं बीस, और सिंबल जो बताया था मैंने आप वो सिंबल लगा दीजिए, ये हो जाएगा बीस परसेंटेज। अदर एग्जाम्पल एक और लेते हैं, अगर एक बटे दस है, ठीक है, तो ये पहले सिंपल से एक भिन्न है, तो हम इसे प्रतिशत में कैसे चेंज करेंगे, तो इसमें क्या करेंगे, हम सौ से सॉरी सौ से गुना कर देंगे, ठीक। तो ये हो जाएगा कितना, कट के इससे ये कट जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, तो ये हो जाएगा दस, ये हो जाएगा दस परसेंटेज, ठीक है। दूसरा पॉइंट है कि प्रतिशत को भिन्न में कैसे बदले, ठीक है ना, प्रतिशत को भिन्न में कैसे बदले। अगर यहाँ लिखा रहा है एग्जाम्पल में पच्चीस परसेंटेज लिखा रहा है, ठीक है ना, तो हम इसे भिन्न में कैसे बदलेंगे, तो इसका रूल होता है कि प्रतिशत को सौ से भाग देकर या एक बटे सौ से गुना करके, ठीक है ना, हम गुना करके चेंज कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे पच्चीस परसेंटेज लिखा है, ठीक है ना, बराबर में लिखेंगे पच्चीस, और इस परसेंटेज को हटाने के बाद बटे में सौ कर दीजिए। अभी मैंने आपको बताया ना कि प्रतिशत प्रतिशत को भिन्न बदलने के लिए सौ से भाग देकर या फिर एक बटे सौ से गुना करके, तो परसेंटेज जैसे हटाओगे बटे में सौ लिख दो, तो ये पच्चीस से सौ कट जाएगा, पच्चीस चौका सौ होता है, तो ये हो जाएगा एक बटे चार, ठीक है। एक और एग्जाम्पल लेते हैं, अगर चालीस परसेंटेज लिखा है तो हम इसे सिंपल भिन्न में कैसे बदलेंगे, तो चालीस इस परसेंटेज को जैसे हटाओगे तो बटे में सौ आ जाएगा। अब यहाँ से ये कट जाएगा तो ये दो से बीस दूनी चालीस हो जाएगा और बीस पंचे सौ, तो ये हो जाएगा दो बटे में पाँच, ठीक।
तो आई थिंक आप यहाँ तक तो समझ गए होंगे। तो चलिए अब सवाल को देखते हैं। तो पहला सवाल है कि पचास का पच्चीस प्रतिशत कितना होगा, फिफ्टी का ट्वेंटी फाइव परसेंटेज कितना होगा, ठीक है ना। फिफ्टी का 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 मतलब क्या होता है, गुना। अगर आपने बोर्ड मास का रूल पढ़ा होगा तो उसमें पढ़ा होगा का का मतलब गुना होता है, ठीक है ना। तो हम पहला सवाल को सॉल्व करते हैं। पचास का तो हम लिखेंगे पचास, का की जगह लिखना है गुना का चिन्ह, ठीक। और पच्चीस परसेंटेज, मैंने अभी आपको बताया कि अगर परसेंटेज लिखा हो तो बट्टे में आप सौ लिख दो। अब सिंपल सा गुना भागा है, अब वो कर दो। यहाँ से हो जाएगा पच्चीस चौका सौ, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा पचास यानी कि दो दूनी चार, और यहाँ पे पच्चीस दूना पचास, तो हो जाएगा पच्चीस बट्टे में दो। आप इसमें भागा दोगे तो ये हो जाएगा साढ़े बारह, ठीक है ना। तो कितना हो जाएगा पचास का पच्चीस परसेंटेज कितना आएगा, साढ़े बारह, ठीक है ना। दूसरा क्वेश्चन है कि चार सौ पचास आम में से, मान लीजिए एक टोकरी में चार सौ पचास आम है, ठीक है ना। कहा जा रहा है कि उसमें से थर्टी परसेंट आम खराब हो चुका है, बाकी अच्छा है। तो कितना परसेंट कितना ख़राब है चार सौ पचास में से और कितना अच्छा है आप बताइए। तो चार सौ पचास मैंगो में से थर्टी परसेंट ख़राब है, तो चार सौ पचास का हम थर्टी परसेंट निकालेंगे पहले, तो इससे ये निकलेगा कि कितना ख़राब है, ठीक है ना। बट्टे में सौ हो जाएगा, थर्टी परसेंट परसेंट परसेंटेज का चिन्ह हटाया, बट्टे में सौ आया, तब यहाँ से कट कर दो, ये से ये जीरो से जीरो कैंसिल, इस जीरो से ये कैंसिल, तो हो जाएगा। अब पैंतालीस में तीन से सिंपल सा गुना करोगे तो पाँच तिया पंद्रह, चार तिया बारह, एक तेरह, तो एक सौ पैंतीस मैंगो क्या है, ख़राब है। अब इसमें अच्छा कितना है, सिंपल सी बात है, घटा कर दो, चार सौ पचास में से कितना, एक सौ पैंतीस को माइनस कर दो, ठीक है ना। तो एक सौ पैंतीस माइनस करोगे तो कितना सिम बचेगा, सीधा दस में से पाँच जाएगा तो पाँच, ठीक, और यहाँ बचा चार, चार में से तीन जाएगा तो एक, और चार में से एक जाएगा तो तीन। तो माइनस करने से कितना आया, तीन सौ पंद्रह। इसका मतलब ये होगा एक सौ पैंतीस आम ख़राब है और तीन सौ पंद्रह आम अच्छा है चार सौ पचास में से, ठीक है ना। तो ये भी बात समझ में आ गई होगी। तीसरा क्वेश्चन है कि एक शर्ट की कीमत बारह सौ रुपया है, पच्चीस परसेंट छूट देने के बाद उस शर्ट की कीमत कितनी रहेगी। मान लीजिए आप किसी कपड़े की दुकान पे गए, दुकानदार से आपने कहा कि सर भाई साहब एक शर्ट दिखाना, तो दुकानदार ने आपको बारह सौ तक का शर्ट दिखाया, ठीक है ना, और उसने कहा कि इस पर पच्चीस परसेंट डिस्काउंट है। तो, तो सिंपली दुकानदार आप बारह सौ का कैलकुलेट करके पच्चीस परसेंट आपको बता देगा कि शर्ट की कीमत इतना हुआ। लेकिन आप सेटिस्फाइड तो नहीं होगे ना कि वाकई में इतना हुआ या नहीं, तो बस वही सीखना है, ठीक है ना। तो सीखते हैं कितना है कीमत, बारह सौ रुपया, और डिस्काउंट कितना दे रहा है, पच्चीस परसेंट का। तो हम यहाँ लिखेंगे तीन नंबर का था ना क्वेश्चन, यहाँ लिखेंगे बारह सौ, बारह सौ हो गया, ठीक है, पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है तो पच्चीस और बट्टे में सौ कर देंगे, ठीक। अब यहाँ सिंपली कैलकुलेट कर दो, ये जीरो से ये कैंसिल, इस जीरो से ये कैंसिल, पच्चीस को बारह से गुना करोगे तो कितना हो जाएगा, पच्चीस दिन अढ़ाई सौ, दो सौ पचास और पच्चीस दूना पचास, यानी कि तीन सौ हो जाएगा। तीन सौ कितना हुआ, पच्चीस परसेंट डिस्काउंट करने के बाद तीन सौ डिस्काउंट हो जाएगा, मैं घट जाएगा कितना में से, बारह सौ में से। तो बारह सौ में से यहाँ पे आप तीन सौ माइनस कर दो तो कितना बचेगा यहाँ पे, नौ सौ रुपया। तो उस शर्ट की कीमत कितना रहेगी, नौ सौ रुपया।
चार नंबर में सवाल है कि थर्टी फाइव का कितना प्रतिशत फोर्टीन होगा, ठीक है ना। थर्टी फाइव का कितना प्रतिशत फोर्टीन होगा, तो कैसे निकालेंगे इसको हम। तो थर्टी फाइव यहाँ पे चार नंबर में सवाल था कि थर्टी फाइव का कितना प्रतिशत, आप मान लो कि एक्स परसेंटेज, ठीक है ना, मान लो आप एक्स परसेंटेज, तो एक्स बटे सौ लिखोगे तभी तो होगा ना। तो पैंतीस का मान लेते हैं एक्स परसेंटेज कितना है, फोर्टीन है। अब यहाँ पे कैलकुलेट कर दो सिंपल सा, तो ये गुना हो जाएगा तो हो जाएगा थर्टी फाइव एक्स, और ये बट्टे इधर भागा इधर आएगा तो गुना हो जाएगा, तो फोर्टीन इंटू हंड्रेड, ठीक। यहाँ से आप एक्स का मान निकालोगे तो ये तो ऐसा ही रहेगा, फोर्टीन इंटू हंड्रेड बाय, इधर ये भागा में है, सॉरी गुना में है, इधर जाएगा भागा में आ जाएगा। अब यहाँ कैलकुलेट कर दो तो यहाँ हो जाएगा सात दूनी चौदह, सात पंचे पैंतीस, और यहाँ पाँच से ये बीस पंचे सौ, तो कितना हो गया चालीस प्रतिशत, ठीक है। तो पैंतीस का चालीस प्रतिशत चौदह होगा, ठीक है। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आप लोग को अच्छा लगा तो कमेंट और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर इतना एग्जाम्पल से आप सेटिस्फाइड नहीं है तो कमेंट जरूर कीजिए कि हम अगले वीडियो में कई सारे एग्जाम्पल लेके आएंगे एक वीडियो में, ठीक है, और फुल डिटेल में परसेंटेज को पढ़ेंगे। तो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thank you, love you all.